C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तत है कक्षा पांच की पाट्टे पुस्तक हमारे आसपास का सोलवा पाट कौन करेगा यह काम प्रिष्ठ 146 क्या तुमने अपने आसपास ऐसे द्रिशे देखे हैं जैसे बहुत बड़े कूडे के टीले में घुश कर उसकी सफाई करना जैसे सडक पर बने सीवर में घुश कर वहां की सफाई करना स्लम की पतली गलियों में घुश कर वहां की सफाई करना लोगों को ऐसे काम क्यों करने पड़ते हैं प्रिष्ठ 148 हमारे साथियों ने कुछ सफाई कामगारों से बातचीत की ये हैं उस बातचीत के कुछ हिस्से प्रेश्ण आप कब से ये काम कर रही हैं? करीबन 20 साल से जब से पढ़ाई खत्म हुई है आप आगे क्यों नहीं पढ़ी? कुछ और काम मिल जाता? पढ़ने के लिए पैसे चाहिएं वैसे भी पढ़कर हमारे कई लोग ऐसा ही काम करते हैं मतलब? उत्तर था बाप दादाओं से उनसे भी पहले से हमारे समाज के ज्यादतर लोग ये काम कर रहे हैं डिगरी लेकर भी दूसरी नौकरी नहीं मिलती तो यही काम कर रहे हैं प्रेश्ण, ऐसा क्यों? उत्तर मिला, ऐसा ही है, हमारे पूरे शहर में यह काम करने वाले सभी लोग हमारे ही समाज की हैं, हमेशा से ऐसा ही होता आया है यह अंज, स्चालिन के की डॉक्यमेंटरी फिल्म, इंडिया अंटेश्ट से लिया गया है लिखो, जो लोग तुम्हारे घर और स्कूल के आसपास की सफाई करते हैं, उनसे बात चीत करो और लिखो वे कब से यह काम कर रहे हैं? वे कहां तक पड़े हैं? क्या उन्होंने और कोई काम ढूंडने की कोशिश की? क्या उनके परिवार के बड़े बूढ़े भी यही काम करते थे? उनको इस काम में क्या परिशानिया आती हैं? प्रिष्ट 149 यहां एक चित्र दिया गया है चित्र में काम करते हुए लोग दिखाए गए हैं जैसे गाए का दूद दूहना एक दुकान पर सबजी बेचना ट्रैफिक पुलिसमेन बाहर सबजी बेचना बच्चे की देख भाल करना बाग के माली का काम स्कूल में पढ़ना स्कूल में पढ़ाना श्कूल का चौकीदार कूड़ा उठाने वाले टर्ट में बैठ कर सडक का कूड़ा उठाने का काम बस में स्कूल जाना बस ट्राइवर का काम सडक की सफाई ठेले पर सबजी बेचना बरतंध होना घर का काम करना दफतर में बैठ कर कम्प्यूटर पर काम करना पेंटिंग करना ठेले पर सामान होना कूडे में से सामान बीनना दुकान पर काम करना घर का खाना पकाना मकान बनाने के लिए मजदूरी करना सबजी बेचना अब आपके लिए काम इस चित्र में जिन कामों को दिखाया गया है उन में से कोई पांच काम तुम ही करने हो तो तुम कौन-कौन से काम चुनोगे और क्यों? इन में से कौन से काम तुम नहीं चुनोगे और क्यों? प्रिष्ट एक सौपचास चर्चा करो तुम्हारी समझ में किस तरह के काम करना लोग पसंद नहीं करते और क्यों? फिर इस तरह के काम कौन करता है? ये लोग ऐसे काम क्यों करते हैं जिन्हें करना कोई भी पसंद नहीं करता? कल्प ना करो अगर कोई भी यह काम ना करे तो क्या होगा? यदि एक हफ़ते तक कोई भी तुम्हारे स्कूल या घर के आसपास फैला कूडा कचरा साफ ना करे तो क्या होगा? कचरा साफ करने के कुछ अलग तरीके जैसे मशीन या और कोई तरीका सोचो जिससे लोगों को ना पसंद काम ना करना पड़े अपने सोचे गए तरीके के चित्र बना कर दिखाओ यहां बच्चों के बनाए कुछ चित्र दिये गए हैं जिन में बच्चों ने दिखाया है कि मशीने अपने आप कूड़ा साफ कर रही है क्या ऐसे हालात बदलने की कोशिश किसी ने की है? हाँ, कोशिश तो कही लोग ने की, आज भी करते हैं पर बदलाव लाना आसान नहीं ऐसे लोगों में से एक थे महात्मा गांधी गांधी जी के बहुत करीब के साथी थे महादेव भाई देशाई जिनका बेटा है नारायन नारायन का बच्चपन गांधी आश्रम में गुजरा था यह किस्सा उन्ही की किताब से लिया गया है पुरानी यादें नारायन यानी जिसे प्यार से बावला कहते थे जब ग्यारा साल के थे तब गुजरात के साबरमती आश्रम में उन्हें अलग-अलग काम करने पड़ते थे उनमें से एक था आने वाले महमानों को टॉयलेट की सफाई का काम सिखाना तब के टॉयलेट में नीचे टोकरियां रखी होती थी जिन में सेंडास की गंदगी गिरती थी फिर उस जगह को साफ भी करना पड़ता था इन टोकरियों को हाथ से उठा कर ले जाना होता था आमतोर पर इस काम को एक ही समाज के लोगों को ही करना पड़ता था पर गांधी आश्रम में खाद बनाने वाले गड़े तक टोकरियां ले जाने का यह काम सभी को करना पड़ता था फिर वह कोई भी क्यों ना हूँ एक बार गांधी जी महाराश्ट्र के वर्धा शहर के पास एक गाउं में रहने गए यह गाउं था तो वर्धा शहर के पास लेकिन फिर भी शहर की सुविधाओं से परे था गाउं में गांधी जी महादेव देशाई और उनके साथ ही संडास की सफाई का काम करने लगे कादमी लोटा लेकर आ रहा था जब उसने मादेव भाई को देखा तो बोला उस तरफ ज्यादा गंदगी है वहां सफाई करो यह देख बावला को बहुत हैरानी हुई और गुस्सा भी आया उसने सोचा गाउं वाले तो यह समझ रहे हैं कि यह काम उनका नहीं बलकि गांदी जिसे यह पूचा तो वे बोले चुआ चूत का भेद भाव छोटी सी बात नहीं है उसे मिटाने के लिए कड़ी मेनत की जरूरत है नारायन यह जानता था कि ऐसे काम करने वाले लोगों को अचूत माना जाता है पर वे यह नहीं समझ पा रहा था कि उनके बदले अगर हम ख उन्हें तो आदत हो गई है कि उनका गंदा काम कोई और ही करे गांदी जी बोले क्यों इस से सफाई करने वालों को फाइदा नहीं होता क्या उन्हें सीख नहीं मिलती कोई काम सीखना एक कला सीखने जैसा ही है सफाई का काम भी चोटा नारायन फिर भी नहीं माना वे फिर स बोल पड़ा पर सीख तो उनको भी मिलनी चाहिए जो गंदगी करते हैं और खुद साफ नहीं करते गांधी जी और नारायन की बहस तो चलती रही फिर भी आगे चल कर नारायन भाई ने गांधी जी के दिखाय रास्ते पर चलना कभी नहीं छोड़ा यह अंश नारायन भाई देशाई ने लिखा था इस अंश को संत चरणरज सेविता सहज नामक किताब से लिया गया है बताओ गांधी जी ने भी खुद और अपने साथियों के साथ सफाई का काम करना क्यों शुरू किया होगा तुम्हें क्या लगता है क्या तुम ऐसे किनी लोगों को जानते हो जो आसपास के लोगों की कठनाईयों को आसान करने की कोशिश करते हैं पता करो गांधी जी के आश्रम में आने वाले नए महमानों को भी इस काम को सीखना पड़ता था अगर तुम इन महमानों में से होते तो तुम क्या करते प्रिष्ट 152 तुम्हारे घर में टॉयलेट की क्या विवस्था है टॉयलेट घर के अंदर है या बाहर टॉयलेट कौन साफ करता है गाउं में गंदी संडास की तरफ से लोटा लेकर आ रहे आदमी ने महादेव भाईर के साथ कैसा बरताव किया और क्यों जो लोग टॉयलेट और नालियों वगहरा की सफाई का काम करते हैं उनसे आम लोगों का किस तरह का बरताव होता है लिख कर समझाओ नारायन और बावा साहब के बच्पन की बात तो अब कई साल पुराने है क्या आज हालात बदल गए हैं? ऐसा भी एक बच्पन यह बात लगभग सौ साल पुरानी है साथ साल का भीम महराश्टर के गोरे गाउं में अपने पिता के साथ छुट्टियां मनाने गया था उसने देखा कि एक नाई किसी बड़े किसान की भैंस की खाल पर उगे लंबे लंबे बाल साफ कर रहा था भीम को अचानक अपने बड़े हुए बालों का खयाल आया नाई के पास जाकर उसने अपने बाल काटने को कहा नाई फट से बोल पड़ा तुम्हारे बाल काटूंगा तो मैं और मेरा उस्तरा दोनों गंदे हो जाएंगे अरे क्या इनसान के बाल काटना भैंस की खाल साफ करने से ज्यादा गंदा काम है नन्य भीम ने सोचा आगे चल कर यही भीम भीम राव यानि बाबा साहब अंबेटकर के नाम से दुनिया भर में मशहूर हो गए बाबा साहब ने अपने जैसे लोगों पर होने वाले अन्याय के खिलाफ लड़ाई की आजादी के बाद बाबा साहब की अगुवाई में ही हमारे देश का सम्विधान तयार हुआ स्कूल में एक बातचीत आज का सच हेतल बोला मैं हेतल हूँ यह मीना है हम तीसरी कक्षा में पढ़ते हैं प्रेश्ण स्कूल में पढ़ाई के अलावा तुम क्या क्या करते हो मीना बोली हम ग्राउंड साफ करते हैं प्रेश्ण था सब बच्चे हेतल बोला नहीं सब बच्चे नहीं करते मीना बोली हमें संडास भी साफ करने पड़ते हैं सब को दिन बाट दिये गए हैं, मैं सोमवार को करती हूँ, यह मंगल, यह बुद्ध को, ऐसे, हमारे समाज के सभी बच्चे करते हैं हेतल बोला, बीस बाल्टी पानी ढोकर यहां डालना पड़ता है, जाडू लगाना पड़ता है प्रेश्ण था, तुम ही क्यों करते हो, सब बच्चे क्यों नहीं करते, हेतल बोला, हमको ही करना पड़ता है, नहीं किया, तो मार पड़ती है यह अंश, स्चालिन के की डॉक्युमेंटरी फिल्म, इंडिया अंटेस्ट से लिया गया है प्रिश्ट 153, बताओ, तुम्हारे स्कूल की सफाई कौन करता है, क्या क्या साफ करना पड़ता है, क्या तुम्हारे जैसे बच्चे इसमें मदद करते हैं, अगर हां, तो किस तरह की, अगर मदद नहीं करते, तो क्यों नहीं करते, क्या सभी बच्चे सभी तरह के काम करते काम करने के लिए क्या क्लास की पढ़ाई छूट जाती है क्या लड़के और लड़किया एक ही तरह की काम करते हैं घर में तुम किस तरह की काम करते हो क्या लड़के लड़कियों और मर्द औरतों के किये जाने वाले कामों में समानता है क्या तुम इसमें कुछ बदलाव लान चाहोगे? चर्चा करो क्या समाज में लोगों द्वारा किये जाने वाले सभी कामों को एक ही तरह से देखा जाता है? अगर नहीं, तो क्यों? क्या बदलाव होना जरूरी है? गानी जी के पसंदीदा भजनों में से एक भजन का छोटा सा हिस्सा हम दे रहे हैं. यह भजन गुजराती भाषा में है. अपने आसपास के लोगों की मदद लेकर इस भजन का मतलब पता करो और इसके बारे में सोचो. भजन है, वैश्नव जन्तों तेने कहिए जे पीड पर राई जाने रे, पर दुखे अपमान सहे जे, मन अभिमान ना आने रे. हम क्या समझे? गान्धी जी समझते थे कि हम सभी को हर तरह का काम करना सीखना चाहिए. इस बारे में तुम्हें क्या लगता है? अगर ऐसा हो, तो क्या-क्या बदल सकता है? तुम्हारे घर में कुछ बदलाव आ सकते हैं? कौन करेगा यह काम? अभी आप सुन रहे थे कक्षा 5 की पाठे पुष्टक हमारे आसपास का सोलवा पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. नईदिल्ली भारत